Hello and welcome to iGate Bhilai. बच्चों, आज मैंने गेट का प्रीवियस का क्वेश्चन लेके आया हूँ ऑन स्टैक। ये डेटा स्ट्रक्चर सब्जेक्ट का स्टैक के ऊपर एक क्वेश्चन, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन गेट में आया हुआ है। क्वेश्चन का साइज लेंथ आपको बड़ा दिख रहा है, ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन का साइज बड़ा है तो क्वेश्चन डिफिकल्ट भी हो। डराने, कुछ क्वेश्चन डराने के लिए भी आते हैं गेट के अंदर में, जैसे बच्चा देखते ही क्या हो जाए, सदमे में आ जाए कि पता नहीं क्या लिखा होगा। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, इस क्वेश्चन पर अटैक करते हैं। क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पेशेंस रख के पढ़ना है, फिर उस क्वेश्चन को तोड़ना है। ये क्वेश्चन बोल क्या रहा है, तो हो सकता है उसका आंसर आपको क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते तक एक आइडिया आपको लग जाए, एक प्रोसीजर दिमाग में आ जाए और वो क्वेश्चन आपसे करेक्ट हो जाए। चलिए तैयार करते हैं इस क्वेश्चन को, पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या बोलता है। यहाँ पर क्या बोलता है, यहाँ पर इन्होंने बोला लेट एस बी स्टैक, एक स्टैक है जिसका जो साइज है n greater equal to n है। मतलब आपको एक स्टैक दिया हुआ है, इसके अंदर में वन से ज़्यादा एलिमेंट आप स्टोर कर सकते हैं। ये आपको क्या दिया है, एक स्टैक दिया है, बढ़िया है। फिर इन्होंने बोला है starting with the empty stack. Initially आपका जो स्टैक है खाली है, उसमें कोई एलिमेंट स्टोर नहीं है। Suppose we push first n natural number, यदि हम लोग इसमें पुश कर रहे हैं, क्या पुश कर रहे हैं, नेचुरल नंबर। तो आप सभी को मालूम है जो नेचुरल नंबर होते हैं वन टू थ्री फोर, ये नेचुरल नंबर होते हैं। Natural number always start from one होते हैं, ठीक है। इन सीक्वेंस, अच्छा ये भी बोल दिया इन्होंने भैया कि तो नेचुरल नंबर है, रैंडमली नहीं पुश करना है, एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में करना है, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में करना है। और उसके बाद उन्हें बोलता है then perform n n pop operation, उसके बाद उनको पॉप करना है। तो आपको मालूम है कि आपका जो स्टैक होता है ऑर्डर लिस्ट होता है, यहाँ पर ऑर्डर इंपॉर्टेंट रखता है। यदि आपने वन टू थ्री डाला है तो आउटपुट क्या आएगा, थ्री टू वन आएगा, रिवर्स ऑर्डर में आउटपुट आता है। फिक्स है ये, इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। चलिए बढ़िया, ऑप्शन में आ गया कि भाई एक स्टैक है जिसके अंदर में एन एलिमेंट आप डाल सकते हैं, एक नेचुरल नंबर यहाँ पे पुश हो रहा है और फिर उसके बाद पॉप हो रहा है। चलिए ये तो क्लियर हो गया। फिर इनका बोलना है कि assume that push and pop operation take x second each, ठीक है। अब इनका बोलना है कि जब आप पुश कर रहे हैं या आप पॉप कर रहे हैं, ठीक है, पुश करिए तो आपको एक्स टाइम, एक्स सेकेंड का टाइम लगेगा, या आप पॉप करिए तो भी आपको एक्स सेकेंड का टाइम लगेगा। ईच बोल दिया ना, x and push and pop operation take x second each and y second lapse between the end of one such stack operation, ठीक है, and the start of the next operation. क्या बोलता है कि ये जो ऑपरेशंस पुश एंड पॉप हो रहे हैं, से पुश एंड हो गया और नेक्स्ट ऑपरेशन जो स्टार्ट हो रहा है उसके बीच में वाई सेकंड का टाइम क्या हो रहा है, लैप्स हो जा रहा है। मतलब पुश और पॉप के बीच में, पॉप पॉप के बीच में, पॉप पुश पॉप के बीच में, पॉप पुश के बीच में क्या बोला, इनका जो टाइम है वो लैप्स हो जा रहा है। कितना टाइम लैप्स हो रहा है, एक ऑपरेशन के बाद जब दूसरा ऑपरेशन स्टार्ट हो रहा है तो टाइम जो लैप्स हो रहा है आपको दिया हुआ यहाँ पर, वो दिया वाई टाइम। चलो ये भी समझ में आ गया कि ये टाइम आपका क्या हो रहा है, वेस्टेड जा रहा है, वेस्टेड टाइम है between operation, wasted time between each operation, ये बोलना इनका है। अब क्लियर हो गया मेरे को यहाँ तक, आपको भी क्लियर हो गया होगा कि क्या बोलना चाह रहा है उन्होंने, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मान लो आपके पास नंबर ऑफ एलिमेंट वन है, यहीं तक मान लो, तो क्या बोलता है, यदि मान लो वन एलिमेंट आपने पुश किया तो वन एलिमेंट पुश किया तो वन हो गया पुश, एक्स टाइम लगा, वाई टाइम लैप्स होगा। मान लो आपने वन को पॉप किया तो एक्स टाइम फिर से लगेगा, तो पुश किया मैंने इसको, ये टाइम वेस्टेज चला गया और ये पॉप हो गया, तो एक्स टाइम लग गया। क्लियर हो गया पॉइंट। यदि आपके पास n equal to two element है, मान लो दो एलिमेंट आप पुश करते हैं, तो सबसे पहले वन पुश होगा, वन पुश हुआ तो एक्स टाइम लगा, वाई टाइम लैप्स हो गया, फिर टू पुश हुआ, एक्स टाइम पुश करने में लगा, वाई टाइम लैप्स हो गया, टू को पॉप किया तो एक्स टाइम पॉप करने में लगा, वाई टाइम लैप्स हो गया। तो पुश के बाद पुश करें तो भी एक वाई टाइम, या पुश के बाद पॉप करें तो भी वाई टाइम लैप्स होगा, पॉप के बाद पॉप करें तो भी वाई टाइम लैप्स होगा। तो वन को मैंने पॉप किया, यहाँ पे एक्स टाइम लगा, ये समझ में आ गया होगा सभी को, ठीक है। सिमिलरली यदि हम लोग यहाँ पर तीन एलिमेंट ले लें, नंबर ऑफ एलिमेंट तीन ले लें, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको फिर सोचना है। तो तीन एलिमेंट आपने लिया है, मान लो फर्स्ट एलिमेंट वन है तो एक्स टाइम लगा पुश करने में, वाई टाइम लगा lapse between push and push, तो टू पुश किया मैंने, एक्स टाइम लगा, फिर पॉप किया, पॉप नहीं, नेक्स्ट ऑपरेशन परफॉर्म किया, जो भी मान लो पुश किया अभी मैंने तो एक्स टाइम लगा, फिर से वाई टाइम लैप्स होगा। अब मैंने पॉप किया थ्री को, क्योंकि वन टू थ्री इनपुट हुआ तो थ्री टू वन बाहर निकलेगा, तो ये पॉप हुआ, तो फिर इसके बाद वाई टाइम लैप्स हो गया, फिर टू को पॉप किया, वाई टाइम लैप्स हो गया, फिर वन को पॉप किया, एक्स टाइम पॉप करने में लग गया। हर ऑपरेशन के बाद वाई टाइम लैप्स हो रहा है, ये बोल रहा है इनका है। अब क्लियर हो गया होगा सभी को कि क्या बोलना चाह रहा है ये। तो ये यहाँ पर क्या हुआ, पुश हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, पुश हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, पुश हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, पॉप हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, पॉप हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, पॉप हुआ। तीन बार पुश और तीन बार पॉप। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इनका बोलना है कि m greater equal to one, define the stack life. एक नया डेफिनेशन दे रहे हैं ये, define the stack life. Stack life of m, m एक एलिमेंट है आपका, किसका stack लाइफ डिफाइन किया है, as the time less from the end of push operation. जब एम को पुश कर दिया आपने, स्टैक के अंदर एम पहुंच चुका है, to the start, to the start of the pop operation that remove M from S. समझिए, यही मेन पॉइंट, यहीं पे लोग फंस जाते हैं, यहीं पे लोग नहीं कर पाते हैं। तो इनका बोलना है कि आपका जो stack लाइफ है, एक डेफिनेशन दिया उन्होंने, stack life.
<coughs> तो stack लाइफ में इन्होंने क्या बोल रहे हैं कि आपका जो एम का stack लाइफ है, as the time left from the end of push, end of push, जब आपने एम को क्या कर लिया, पुश कर लिया, एंड ऑफ पुश मतलब stack के अंदर पहुँच चुका है। और दूसरा बोल रहा है कि start of pop, end of push और स्टार्ट ऑफ पॉप के बीच का जो टाइम है, वो जो टाइम है आपका stack life of M है, मतलब एलिमेंट है। ठीक है, समझ में आप पॉइंट यहाँ पे क्या बोला चाह रहा है कि जब आपका एलिमेंट पुश हो गया, stack के अंदर में हो गया, पुश होने के बाद एंड ऑफ पुश, अब पॉप होने से पहले का तक का जो टाइम है वो टाइम आपका क्या कहला रहा है, stack लाइफ कहला रहा है। फॉर एग्जाम्पल देखिए सभी लोग, जैसे मैं यहाँ पे बोलूं कि वन का stack लाइफ कितना है, तो वन यहाँ तक पुश हुआ था और वन यहाँ पे आके पॉप हुआ था, तो ये जो टाइम है यहाँ से लेके ये जो टाइम है आपका कहलाएगा stack लाइफ, किसका, एलिमेंट वन का, यहाँ से लेके वहाँ तक। यदि वन का हम लोग stack लाइफ देखें बेटा, वन का stack लाइफ काउंट करें तो कितना आएगा, तो वन का stack लाइफ आ रहा है x plus x two x three x four x, तो फोर एक्स हो गया ये। Y one two three four five, तो फाइव वाई आ रहा है वन के लिए। सिर्फ एलिमेंट टू के लिए stack लाइफ क्या होगा, एलिमेंट टू कब तक रहा इसके अंदर में, तो टू को ध्यान से देखिए आप लोग, टू यहाँ पे पुश हुआ था, यहाँ पे पुश हुआ था टू, अब पॉप यहाँ पे हुआ था, यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये एलिमेंट टू के लिए end of end push of two and start pop of two तक जो टाइम है, मतलब टू के पुश होने के बाद से लेकर टू के पॉप होने तक का जो टाइम है वो आपका stack लाइफ है। तो इसको हम लोग देखें तो इसका कितना टाइम आएगा, यहाँ पे देखो एक्स कितनी बार आ रहा है, दो बार एक्स आ रहा है, तो दो बार एक्स आ रहा है प्लस टू एक्स। वाई कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन बार आ रहा है, थ्री टाइम वाई आ रहा है। सिमिलरली यदि हम लोग थ्री को देखें, थर्ड एलिमेंट को देखें, इसका stack लाइफ कितना आ रहा है, इसका stack लाइफ थ्री, यहाँ पे देखो आपका जो थ्री है बेटा यहाँ पे पुश हुआ और यहाँ पे पॉप हो गया, पुश होने के एंड पे अब पॉप होने के स्टार्ट तक का जो टाइम है, और ये टाइम कितना आ रहा है, वाई आ रहा है, तो ओनली वाई आ रहा है, सिर्फ वाई सेकेंड तक थ्री रह पाया, उसके बाद जैसे पुश हुआ उसके बाद इमीडिएटली थ्री पॉप हो गया, खत्म हो गया। समझ में आ गया। सिमिलरली यहाँ पर भी आप निकाल सकते हो, यदि यहाँ पे अभी आपको निकालना है, यदि यहाँ पे निकालना, चलो यहाँ पे निकालते हैं पहले, तो वन यहाँ पे पुश हुआ, वन यहाँ पे पॉप हो गया भाई, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही एलिमेंट है, वन है, और वन का stack लाइफ निकाले हम लोग तो ओनली वाई आएगा।
ओनली वाई आएगा। यदि यहाँ पे हम लोग निकालें, फाइंड करें, वन एलिमेंट के लिए stack लाइफ निकालें तो कितना आएगा, टू एलिमेंट के लिए stack लाइफ निकालें तो कितना आएगा, ठीक है। तो वन यहाँ पे स्टार्ट हुआ और वन यहाँ पे आके खत्म हुआ है, तो इसमें हम लोग काउंट करें तो वाई कितनी बार आ रहा है, तीन बार आ रहा है, थ्री वाई प्लस एक्स कितनी बार आ रहा है, टू टाइम आ रहा है। क्लियर हुआ पॉइंट। सिमिलरली हम लोग सेकेंड एलिमेंट निकालें तो सेकेंड एलिमेंट यहाँ पे पुश हुआ और यहाँ से स्टार्ट हो गया पॉप होना, तो वाई टाइम आ रहा है, ये कितना आ रहा है, वाई टाइम आ रहा है, ठीक। इसके बाद हमें लास्ट में क्या बोलता है, सबसे important average life, stack life निकालना है, average stack life of an element. Average का मतलब क्या होता है, टोटल लाइफ निकाल लो आप सभी एलिमेंट का, divide by number of element. जैसे आपको एवरेज मार्क्स निकालना रहता है तो सब्जेक्ट ऑफ मार्क्स को ऐड कर लेते हैं, divide by number of subject, average निकालना है। आपको एवरेज लाइफ पर एलिमेंट निकालना है, कोई इशू नहीं है। आपने हर एलिमेंट का क्या निकाल लिया है, लाइफ निकाल चुके हैं, तो इसको हम लोग ऐड कर लो और divide by number of element यहाँ पे थ्री कर दो, इसको ऐड करो नंबर ऑफ एलिमेंट यहाँ पे डिवाइड बाय टू कर दो। यहाँ पर एवरेज निकालें, चलो पहले निकालते हैं वन एलिमेंट के लिए। यदि यहाँ पर एवरेज stack लाइफ निकालना है तो stack लाइफ कितना आ रहा है, वाई आ रहा है, और नंबर ऑफ एलिमेंट बेटा कितना है, वन है, तो ओनली वाई आ रहा है, वन एलिमेंट के लिए ओनली वाई आ रहा है। जब यहाँ पे तीन एलिमेंट लिया तो यहाँ पे कितना आ रहा है एवरेज stack लाइफ, यदि मैं इसको ऐड करूँ तो five y plus three y eight y plus this nine, nine y plus four x plus two x कितना हो गया सिक्स एक्स, और divide by number of element, number of element कितने तीन, इसको डिवाइड कर दिया तो ये कितना बन गया three y plus two x बन गया, ये भी सही है, ये एवरेज आ गया। यदि हम लोग टू के लिए निकालें, यहाँ पर टू के लिए निकालें, यहाँ पर एवरेज निकालें, एवरेज stack लाइफ, तो यहाँ पे एवरेज जब आप निकालोगे तो इन दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा four y plus two x, दोनों को ऐड करना है ध्यान रखना, divide by number of element two, तो ये आ रहा है two y plus one x, ये आ रहा है आंसर। Clear point. तो average stack life of an element of this stack, तो टोटल हर एलिमेंट का stack लाइफ निकाल लिया आपने, सबको ऐड करो, डिवाइड बाय एलिमेंट कर दो, वन एलिमेंट निकालो, टू एलिमेंट निकालो, थ्री एलिमेंट, इसलिए एन के लिए बनेगा। और यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, अब ऑप्शन से जज करो आप। तो पहला ऑप्शन जज करते हैं, पहले पहला ऑप्शन हम लोग पकड़े यहाँ पर, तो पहला ऑप्शन में यहाँ पे एन दिया हुआ है, एन इक्वल टू, देखो यहाँ पर वन डाल दें, यदि वन डाल दें तो क्या वाई आएगा, क्योंकि इसका stack लाइफ कितना आ रहा है, वाई आ रहा है, तो वन डालूँगा तो एक्स प्लस वन आएगा, सॉरी एक्स प्लस वाई आएगा, जो कि यहाँ पे ओनली वाई आ रहा है, तो यहाँ पे एक्स भी प्रेजेंट हो रहा है वन डालने से, ये भी गलत है। यहाँ पर, यहाँ पे यदि मैं टू डाल दूँ, एन इक्वल टू टू डाल दूँ, तो two x plus two y आएगा, और यहाँ पर टू वाई प्लस एक्स आ रहा है, तो पहला ऑप्शन तो गलत है।
सिमिलरली सेकेंड ऑप्शन भी रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? ओनली वाई वन एलिमेंट लिए वन, वन, ये तो उसने फिक्स, इसमें एन तो एन टर्म ही नहीं है भाई, एन का टर्म यहाँ पे है ही नहीं, मिसिंग है एन का टर्म, ये फिक्स है। वन एलिमेंट, टू एलिमेंट, तीन एलिमेंट, चार एलिमेंट, कुछ भी हो, टाइम इतना ही होगा इनके हिसाब से। ये भी गलत है, ठीक है। अब इसमें आते हैं, सी को देखते हैं। सी को देखें, यदि मैं यहाँ पे वन सब्सटीट्यूट करूं तो वन सब्सटीट्यूट करूं, n equal to one substitute करूं तो क्या बनेगा, x plus y minus x, तो एक्स एक्स कैंसिल, क्या बचा वाई, तो भाई वाई आ गया। यदि मैं एन इक्वल टू यहाँ पे टू सब्सटीट्यूट करूं तो ये बन जाएगा two x plus two y minus x, तो बेटा क्या आ गया ये, ये एक्स प्लस टू वाई आ गया। और यहाँ पे क्या आ रहा है, एक्स प्लस टू वाई आ रहा है, ये भी सही है यार। एक बार और चेक कर लेते, तीन एलिमेंट के लिए चेक कर लो सब लोग, तीन एलिमेंट के लिए चेक करें इसको, एन इक्वल टू यहाँ पे थ्री सब्सटीट्यूट करें और एन इक्वल टू थ्री डालें तो थ्री अंदर जाएगा, three x plus three y minus x, तो कितना बन जाएगा ये, एक्स से कैंसिल हो जाएगा, two x plus three y, two x plus three y, यहाँ पर कितना two x plus three y, ये भी मैच हो रहा है। तो बेटा सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। वन एलिमेंट के लिए भी सेटिस्फाई हुआ, टू के लिए भी सेटिस्फाई हुआ, थ्री के लिए भी सेटिस्फाई हुआ ये, ठीक है। और डी ऑप्शन बिल्कुल गलत है क्योंकि एन का टर्म है ही नहीं, एन का इनका बोलना है n equal to one two three four five six कुछ भी हो इतना ही टाइम लगेगा, ऐसा ही नहीं। नंबर ऑफ एलिमेंट के अकॉर्डिंग एवरेज स्टैक लाइफ क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। तो एन का टर्म तो आएगा, तो सबसे परफेक्ट आंसर आपका कौन सा है इसमें, सी है, करेक्ट। बाकी सारे आंसर आपके क्या है, रॉन्ग है। तो समझ में आ गया होगा सभी को इस क्वेश्चन को, मतलब एक, एक से दो बार रिपीट करो, ये नहीं समझ में आया तो फिर एनालाइज आप खुद अपने लेवल पे करो, फिर भी डाउट है तो मुझे व्हाट्सअप करो या आप कमेंट करो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मेन यहाँ पे क्वेश्चन को प्रॉपरली पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे एक नया डेफिनेशन उन्होंने दिया है स्टैक लाइफ। और लाइफ का मतलब ये होता है यार कि आदमी कब पैदा हुआ और कब तक वो जिंदा रहा, मरने से पहले और पैदा होने के बाद। तो स्टैक के अंदर घुसने से के बाद, जब अंदर घुसा तो स्टैक स्टार्ट हुआ उसके लिए, और जब बाहर निकला, जब पॉप हुआ, पॉप होना स्टार्ट हुआ तो उसकी लाइफ एंड हुई, ठीक है। तो हर एलिमेंट का आपका स्टैक लाइफ अलग होगा, हर एलिमेंट अंदर जो रहेगा, जो सबसे लास्ट में गया सबसे पहले निकलेगा, उसका स्टैक लाइफ सबसे कम होगा। जो सबसे पहले गया था, जो कोई ज़्यादा टाइम तक स्टैक में रहेगा तो उसका स्टैक लाइफ क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो स्टैक लाइफ इसने ऑलरेडी बता दिया, end of push and start pop off operation. मतलब वन को एंड किया जब आपने पुश किया उसके एंड, एंड के एंड ऑफ पुश के, और जब वन को आपने पॉप करना स्टार्ट किया तब तक का जो टाइम है वो आपका स्टैक लाइफ है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी हद तक आपको क्लियर हो गया होगा। नहीं क्लियर हुआ तो एक बार वीडियो को फिर से आप क्या करिए, एनालाइज करिए और इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन जो दिया दो से तीन बार रीड करिए, ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से one element, two element, three element के बनाने के बाद इसमें से आप ऑप्शंस के थ्रू इसको हैंडल कर सकते हैं कौन सा आंसर सही है। बच्चों कैसा लगा आपको इसका सोल्यूशन, और फिर भी आपको डाउट है तो आप कमेंट करिए और भी नए कंसेप्ट आपको मैं लेके आने वाला हूँ। धीरे धीरे बहुत सारे वीडियोस iGate चैनल पे आने वाले हैं, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपके जो कंसेप्ट है मजबूत होते जाए। फिर भी आपको किसी भी टाइप का गाइडेंस चाहिए तो आप व्हाट्सअप करिए और हम आपको व्हाट्सअप पे भी guidance free of cost provide कर देंगे। बाय बाय बच्चों, थैंक यू।